हेलो दोस्तों मेरे चैनल में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे गोंद कांकरी या गोंद पंजीरी या इसी राजस्थान में काले मिर्च कांकरी भी कहते हैं तो इसे बनाना बहुत ही आसान है हेल्दी ब्रेकफास्थ है यह इसके लिए हमें चाहिए तो कप के हुगा अटा थोड़े से गीरी थोड़े से बादाम ड्रैप्रूट आप अपने मन के साब से ले सकते हैं थोड़ी काले मिर्च गोंद और एक प्याला हमें चाहिए घी का और एक प्याला ही हमें चाहिए यहा जोड़ों के लिए बहुत ही अच्छा होता है इसे स्टोर करके हम महीनों तक रख भी सकते हैं तो देखिए यहां पे घी को हमने अच्छे से गरम कर लिया है इसके बाद को हम हातों से थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और यह जितना गौन है इसमें हम तल के निकाल लेंग तो यह अलग-अलग दाने इसके रहेंगे गौन पंजीरी को बना के हम कही दिनों तक स्टोर कर सकते हैं और यह स्वीट भी है हेल्दी भी है पंजीरी टाइप की भी है प्रशाद में भी चरह सकते हैं इसको हम ऐसे भी खा सकते हैं डेली नास्ते में खा सकते हैं जब हमारा बंजीरी या काले मिर्च कांकरी इसे राजस्तान में तो कांकरी ही कहते हैं और जगह इसे गोंद पंजीरी भी कहते हैं ये एक तरह से पंजीरी ही है पर इसमें गोंद और काले मिर्च डाल देते हैं तो वो कांकरी टाइप की हो जाती है ऐसे हम सारे गोंद को तल के निकाल ल कुष्भा दढू लग राओन होने तक इस चीत्पानस तब काली दीची से छाटे तक करूब के ज्युक्ताने हुए मुखने मुखने सुछते से काप मिर्च यह जाएनों झाल हो उसे साथ से काली मिर्च आप इसी टैम में डाल दीजे ताकि आटे के साथ काली मिर्च भी अच्छे से भुन जाए जैसे यह लाइट ब्राउन होगा आटा तो हमें यहां पे जो गूंद हमने घी में तल के रखा था वो गौन अब हम इस आटे में मिला देंगे इसके साथ ही ह पर गैस बंद करके हम इसमें डाल देंगे एक कप चीनी जो हमने ली थी वो चीनी अब हम इसमें डाल देंगे गैस बंद कर देंगे और इन सबको अच्छे से यहां पे मिला लेंगे तो लीजे हमारी गोन पंजीरी और काली मिर्च कांकरी यह तयार है तो लुप तो और कोमेट करके जरूर बताएं कि यह पंजीरी या काक्री एपको कैसे लगई मेरा ये वीडियो आप सब को पसंद आए तो प्लीज लाइक करें सेयर करें करें अब सब्सक्राब करें जो मेरे चैनल पर नहीं हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पिल्कुन लब भूले, पहला इकन को जरूर प्रेस करें, ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सकें, और कॉमेंट करके जरूर बताएं कि ये रेसिपी आप सबको कैसी लगी, थैंक यू सो मच,